फिल्म निर्माता संजय लीला भंसाली की फिल्म पद्मावती विवादों के घेरे से बाहर आती हुई नजर नहीं आ रही है। एक दिसंबर को फिल्म पद्मावती की रिलीज टल गई है और इसे सारे देश में बैन करने की मांग उठ रही है। वहीं सेंसर बोर्ड ने भी अधूरे कागजात की वजह से फिल्म निर्माताओं को वापस लौटा दी है, लेकिन ब्रिटेन ने इस फिल्म को हरी झंडी दे दी है। वहां के सेंसर बोर्ड ने फिल्म पद्मावती को पास कर दिया है और 1 दिसंबर को फिल्म यूके में रिलीज की जा सकती थी। दिलचस्प बात यह है कि यूके सेंसर बोर्ड ने फिल्म को बिना किसी कट के पास कर दिया है, लेकिन फिल्म निर्माताओं का कहना है कि फिल्म को पहले भारत में रिलीज किया जाएगा, उसके बाद उसे बाकी देशों में रिलीज किया जाएगा, क्योंकि इससे फिल्म की पायरेसी का खतरा बढ़ सकता है। वहीं फिल्म बाहरी देशों में रिलीज होगी या नहीं होगी, इस मामले में पर सुप्रीम कोर्ट 28 नवंबर को सुनवाई करेगा। जानकारी के मुताबिक ब्रिटिश बोर्ड ऑफ़ फिल्म क्लासिफिकेशन BBFC ने दीपिका पादुकोण, रणवीर सिंह और शाहिद कपूर स्टारर पद्मावती को एपिक ड्रामा कैटेगरी में 12 ए सर्टिफिकेट दिया है। इसके मुताबिक फिल्म को 12 साल या उससे अधिक उम्र के व्यक्तियों को दिखाई जा सकती है। बीबीएफसी के नोट के मुताबिक एक मिनट लंबी पद्मावती हिंदी भाषा की एपिक ड्रामा है, जिसमें एक सुल्तान राजपूत रानी को हासिल करने के लिए आक्रमण का नेतृत्व करता है। गुजरात में बैन की घोषणा। गुजरात में चुनाव होने वाले हैं, ऐसे में पद्मावती पर विवाद भी बढ़ता जा रहा है और फिल्म के रिलीज होने पर विवाद बढ़ सकता है। इसलिए गुजरात के सीएम विजय रूपाणी ने फिल्म को गुजरात में बैन करने की घोषणा कर दी है। उन्होंने कहा, फैसला क्षत्रिय और दूसरे संगठनों से बातचीत के बाद लिया गया है। तय हुआ है कि जब तक आपत्तियों का समाधान नहीं होगा, कानून व्यवस्था को देखते हुए गुजरात में फिल्म रिलीज नहीं की जा सकती। उन्होंने कहा, इस फिल्म से माहौल बिगड़ सकता है। चुनाव के मद्देनजर किसी तरह की प्रतिक्रिया में हिंसा से अशांति फैल सकती है। गृह मंत्रालय की इस पर नजर है। रूपाणी ने कहा, मैं इस फिल्म को नहीं देखना चाहता। जिनकी भावनाएं आहत हुई हैं फिल्म से, वो अपने मुद्दे लेकर मेरे साथ आए। चुनाव के बाद हम फिल्म की रिलीज के बारे में विचार करेंगे। इन राज्यों में प्रदर्शन रोकने की हो चुकी है बात। यूपी में विवादित कंटेंट के साथ फिल्म रिलीज नहीं करने की बात सामने आ चुकी है। एमपी की शिवराज सिंह चौहान और राजस्थान की वसुंधरा राजे की सरकार ने भी फिल्म का प्रदर्शन रोकने की बात कही है। पंजाब में कांग्रेस सीएम कैप्टन अमरिंदर सिंह ने भी विवादित कंटेंट पर आपत्ति जताई है। आपको बता दें कि पद्मावती 1 दिसंबर को रिलीज की जानी थी, पर कागजात में कमी की वजह से सेंसर ने निर्माताओं को फिल्म लौटा दी है। आईफी में प्रसून ने बताया कि फिल्म की वर्तमान स्थिति को देखते हुए सर्टिफिकेट देने में अड़सठ दिन लग सकते हैं।